दोस्तों आज हम बताने वाले हैं कि ग्रिल किस तरीके से लगाएं और parapet का डिजाइन दिखाएंगे और उसका व्यू भी आपको दिखाएंगे कि बनने के बाद आपकी कैसी लग रही है। तो ये हमारी यहाँ पे ग्रिल लगी है, स्टील की ग्रिल है। इसमें यहाँ पे बीच में यहाँ पे गिलास लगेंगे, इधर भी, इधर भी, उस तरफ भी लगेंगे और ये नीचे भी ये ग्रिल लगी है इसी तरीके से, तो इसमें भी ऐसे ही गिलास लगेंगे। और इसको बनाने का तरीका क्या है, जो हमारी स्लैब डली है, स्लैब से 2 इंच पीछे हमारी इसकी parapet बनी है और ये 1.5 फुट ऊंचाई की बनी है। देखिए ऐसे 1.5 फीट की हाइट है इसकी। टाइल लगने के बाद ये 1 फीट रह गई है। तो ये जो इसका डिजाइन है देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। इसका हम व्यू आपको बाहर से दिखाएंगे। और ये इसमें सपोर्ट के लिए ये पिलर दिए गए हैं 13-13 इंच के, जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों अब आपको हम इसका बाहरी व्यू दिखाते हैं,
वीडियो है जितनी थोड़ा होगी
बाहरी व्यू दिखाते हैं इसका,
वीडियो बनाई
बाहरी व्यू दिखाते हैं। ये हमारी स्टेयर होगी, इस तरफ से हम स्टेयर जा रहे हैं। अब इसका हम आपको parapet का बाहरी व्यू दिखाते हैं, parapet ये कैसा बना है नीचे से दिखाएंगे। यहाँ पे ये parapet है, ये भी इस तरीके से बना है, इस पे भी ग्रिल लगी है। और ये भी इन्होंने जो parapet बनाई है ये स्लैब से 2 इंच पीछे हटा के बनाई गई है ताकि स्लैब में कोई क्रैकिंग ना आए और parapet मजबूत रहे। और दिखाते हैं इसका आपको बाहरी व्यू दिखाते हैं तो इसका parapet का ये फ्रंट में भी हमारी जो parapet बनी है इसका भी देखिए, ये कितनी आकर्षक लग रही है, देखने में सुंदर लग रही है। दोस्तों इस तरीके से अगर आप parapet बनवाएंगे तो आपकी parapet मजबूत बनेगी। तो दोस्तों आइए दिखाते हैं आपको इसका बैक साइड और फ्रंट का व्यू हम दिखाते हैं इसका। ये हमारी construction साइट है जिस पे हमने काम किया था। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब दिखाते हैं आपको इसका बाहर से बैक साइड का व्यू। देखिए कितनी ज़बरदस्त लुक आ रही है इसकी। वो वहाँ पे जो पिलर बनाया है उसमें ग्रुपिंग की गई हुई है, जो देखने में बहुत सुंदर लग रहा है। उधर ये स्टेयर बॉक्स है, स्टेयर बॉक्स पे भी ग्रुपिंग की गई है, जो अगर हम बाहर से या पीछे से देखेंगे तो इसको बहुत ही बढ़िया लगेगी ये।
ये जो लेंटर की स्लैब डली है इसके नीचे भी एक लेयर दी गई है, ये लेयर दी गई है जो ये पट्टी ये 1 इंची नीचे है, तो ये भी बहुत आकर्षक लगेगी आपको दोस्तों। इसी तरीके से ही पैराफिट बनवाएंगे तो बहुत आकर्षक लगेगी। तो अभी हम दिखाते हैं जगह का फ्रंट व्यू दिखाते हैं आपको। यहाँ पे दरवाजों का काम चल रहा है इसका, क्योंकि अभी फाइनल नहीं हुई है। अब इसका फ्रंट का व्यू दिखाते हैं आपको। बैक साइड आपने देख लिया, अब इसका ये है फ्रंट का व्यू है दोस्तों। देखिए कितनी आकर्षक लग रही है ये पैराफिट भी, और ये जो ये डिजाइन बना है ये बहुत ज़बरदस्त है। तो दोस्तों ऐसी और आकर्षक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दें। धन्यवाद।